विल्कम बैक टू में चैनल, पहुत स्वागत है आप सब का मेरे चैनल पे, कैसे आप सब वमेद आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे, अपने अपने घरों में कुसाल होंगे, और मस्त होंगे, अपनी लाइफ को इंज्डॉय कर रहे होंगे, मैं चाहती हूँ ऐसे सबी ल तो देखे फेंस यहां पर बहुत ही प्यार से मेरे देवल जी मेरी बेटी के लिए टिफिन पैक कर रहे हैं तो यह वो कर रहे थे कि मतलब मैं कर देता हूं तो खाना मैंने पैक कर दिया था और शीटू अभी प्रोजेक्ट के लिए जा रही है तो फिर और से मैं थोड़ा सा टिफिन भी दे दे रही हूं और वो अपने फ्रेंस के घर पे जा रही है तो थोड़ा सा मैंने टिफिन दिया था साय टाइम लग जाए इसलिए और बहुत अच्छा अभी मतलब टिफिन भी मैंने बनाया था और मंगाया भी था जो आज मैंने बनाया था थोड़ा सा पुड़ी और मैदे का पराथा और मुधर आलूकी सबजी मैंने घर पे बनाया था भी थोड़ा सा ले क strangely मार्केट से तो फीर दोनों हम लोग ने संफ किया था तो देवर जी को खाने और देया तो प्यों मार्गेर का था उनको विल्कुल भी पसंद निया जो मैंने घर में बनाया था उन्हें पसंद आया तो यह था और यह दिखी यहां पर मैं एक बच्चे जो ट्रिसंद के आते न तो उन्हें मैं पढ़ा रही थी तो यह चोटी बच्ची को मेरे से पनने में अच्छा लगता है तो इसलिए मैं थोड़े से समझा रही थी इसे कि ऐसे पढ़ो जैसे मैं अपने बच्चों को पढ़ा दी थी वैसे ही और देखें यहां पर अभी मेरे घर में सब्जिया लेके हजबन जी आए हैं तो अभी सब में सिप्ट कर दी हूँ जैसे जहां जहां पर रखना है वहा सजे को सचा के अभी ऑफेके अभी मैं बहुत कुछ से बताना चालती हूं इस वीडियो मेरा पुराना है तो अभी मैं США में अटने मला है तो मैं इसे एडित कर के डाल रही हूँ तो देके ठीक ज़िस आभी ऑपे घर पे ॉच्रbon अबी बना था वही में यहां पर बोल देए हूं अभी फुच का घा रहे हैं बहुत तेस्टी हका घर में जो भी बनताय होता है रहां भाघ संतुष्ती बढ़ता है मैं उससे María अभी आई हूं ? घर का बना बहुत टेश्टी लगता है बहूत अच्छा भी लगता है के चलो सुद्र मिल गया और बस यही था और यह सामका समय है तो मैं अभी आई हो अपने सुसुराल में मेरी माद जी है और यहां पर मैं आई हूँ अभी मेरी देरानी का आज मेरे जनुरिशनी है तो फिर उन्हों ने हमें बुलाया था बहुत अच्छे खाना बना है बहुत तेस्टी तेस्टी और जोले पूरी सेट्यां अविधार्य वीडियो तो मैंने हमें बुलाया था तो प्री तो इनका थोड़ा सा थोड़ा सा यह हो गया था तो फिर अपने सिश्टी से थोड़ा सा थीक में कोबर कर दे रही है और बहुत अच्छे हैं भी लड़ो पाल जी हो गए तो यह नेक्स्ट देखा था तो फिर हम लोग मार्केट जा रहे हैं कुछ चीजों की तियारी चल रही है तो फिर वो काम हम लोग धीरे-धीरे कर रहे थे ज्यादा टाइम था नहीं हमारे पास बस दो दो दिन में ही यह फाइनल हुआ है जो अभी में आने वाले ब्लॉग में थोड़ा-थोड़ा करकी सेयर करूंगी तो वीडियो मेरा बहुत ल है थे खारे हूं तो बस मेरा ध्यान चोने चोने दो प्लांट पे है जो पपीते का है और उसी को मैं खाद दեती हूं और उसे कोसिंज कर रहे हो जैसे कि मैंने पहले वाला यह मोटा पपीता को मैंने बहुत चोटा सा पौधा को मैंने खाद दे दे कि अभी तक मैं इसमें और बहुत सारे पपिता भी मुझे मिलते हैं तो मैं कोशिश कर रही हूं कि वो भी ठीक हो जाए और बड़ा होने के बाद ही पता चलेगा कि वो पोधा कैसा है तो लिखे पियां सभी में मार्केट में आ गए हूं और यहां पर मेरी सॉपिंग की त्यारी चल रही है तो एक सा साथ और यहां पर कुछ मार्केटिंग में जो मुझे जरुएत की चीज थे वो सब मैंने यहां पर करीद लिया है और फिर अभी मैं आगी हूं कप्टे की दुकान में तो फिर यहां पर मैं कॉटन की सारिया पसंद कर रही थी अपने मम्मी माजी के लिए तो फिर वो सब श अब आखे गए और अपी नूडल सेके प्गट है तो वहीं में यां पर डाल देघा रही हूं एकी सांत में पका दूँगी और यहां पर मैं कृती से बाते कर रही हूं बहुत कुछ ऐसी बाते जिसमें मुझे बहुत हस्ती आरी है कुछ डिसकर न भी चल रहा है हमारा कि हम क्या करना है के सबस्ट करती है कि इसा करना सही होगा तो बस यहीं था अभी बाते में माश्म बेटी अपने यह ही नियुक्ट करके और बात करकर करें मतलब धिसकस करए फिर काम करते हैं यह बिलकुल रातका है और यहीं और एढरude तो हमारे घर पे थोरा सा पानी का कमी था और नेश्ट मुझे पानी बहुत सारे लगने वाले हैं तो मैं बस काकी मा के घर से पानी ले रही थी और बहुत सारा पानी हमने भड़ा था क्योंकि मुझे पानी बहुत सारे लगने वाले हैं